हेलो एवरीबॉडी, आई होप आप सब हेल्दी होंगे। मैं हूं आपकी biology educator Shivani ma'am. Welcome back to Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड कराता है किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ, हर क्लास हर सब्जेक्ट की क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, चाहे वो CBSE बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो या एमपी बोर्ड हो। आपको हर क्लास हर सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस मिलेंगे, साथ में मिलेंगे ढेर सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस। इतना ही नहीं, आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो है हमारी biological classification chapter number 2 के एमसीक्यूज पर, मतलब multiple choice question पर। क्लियर है? तो हम इस वीडियो में करेंगे multiple choice question. तो चलते हैं। Are you guys ready? आपको हर एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए, पहले मैं आंसर नहीं बताऊंगी, आपको हर एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए मैं पाँच सेकंड दूंगी, उस पाँच सेकंड में आपको आंसर करना है। तो चले, आर यू एक्साइटिंग? चलो, तो हाँ, पहला क्वेश्चन है, which of the following organisms can be found in extreme saline condition? ठीक है, तो कौन सा ऑर्गेनिज्म होता है जो एक्सट्रीम सलाइन कंडीशन, सलाइन का मतलब होता है सॉल्टी कंडीशन, क्लियर है? तो ऐसा कौन सा ऑर्गेनिज्म है जो एक्सट्रीम सॉल्टी कंडीशन में प्रेजेंट होता है या वो उसका हैबिटेट है? क्या क्लियर है? तो बताइए। ए बोल रहा है आर्की बैक्टीरिया, बी बोल रहा है, सॉरी ई ए बोल रहा है you bacteria, B बोल रहा है आर्की बैक्टीरिया, सी है साइनोबैक्टीरिया एंड डी दिल्ली है माइकोबैक्टीरिया। तो जल्दी बताइए कौन सा आंसर होगा। पांच सेकंड है, one two three four and five. Time up, time up. चलिए, तो आप बताइए इसका आंसर क्या होगा, जल्दी बताइए। तो मेरे हिसाब से तो आर्की बैक्टीरिया को हम बोलते हैं कि ये क्या कहाँ प्रेजेंट होते हैं, एक्सट्रीम कंडीशन में प्रेजेंट होते हैं। कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं? एक्सट्रीम कंडीशन में। क्या, या मैं बोल दूं अनफेवरेबल कंडीशन में, कहाँ पर? अनफेवरेबल या हार्श कंडीशन में। कहाँ पर? हार्श कंडीशन में। तो हार्श कंडीशन क्या होगी, जल्दी बताइए। हार्श कंडीशन क्या होगी? हार्श कंडीशन होगी हाई टेम्परेचर, सैलिनिटी वाले एरिया, एसिडिक एरिया, वहां पर क्या होंगे आपके, कौन होंगे जल्दी बताइए? आर्की बैक्टीरिया। कौन होंगे? आर्की बैक्टीरिया। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? ए। क्या जाएगा, सॉरी क्या जाएगा? बी। क्या जाएगा? बी। तो इसका आंसर क्या होगा? बी, आर्की बैक्टीरिया। हम पढ़ते हैं ना, मेथनोजेंस पढ़ते हैं, थर्मोएसिडोफाइल्स पढ़ते हैं, क्लियर है? तो ये सब क्या हो जाएंगे आपके आर्की बैक्टीरिया। चलिए, तो आंसर क्या हो गया? बी। आपका क्या आंसर रहा जल्दी बताइए। तो इसका आंसर क्या है? बी है। क्या है? बी। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है Linnaeus used which kingdom of classification? Linnaeus ने कौन सा किंगडम ऑफ क्लासिफिकेशन यूज किया था? Artificial, natural, phylogenetic system and asexual system. जल्दी बताइए, आंसर दीजिए, आपके पास पाँच सेकंड है। One, two, three, four and five. Time up, time up. जल्दी बताइए, आपका समय समाप्त होता है। तो क्वेश्चन नंबर टू का क्या सही उत्तर है या आंसर है, जल्दी बताइए। तो इसका आंसर होगा आर्टिफिशियल सिस्टम। क्या होगा? आर्टिफिशियल सिस्टम। ये इनका ड्रॉबैक था कि इन्होंने क्या किया था, वेजिटेटिव और सेक्सुअल जो reproductive system, reproductive sexual reproduction है और वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन है, उनको इक्वल क्या दिया था, वेटेज दिया था, जो इनका क्या था, डीमेरिट्स था या ड्रॉबैक था। क्लियर है? तो इन्होंने क्या किया था, आर्टिफिशियल सिस्टम का यूज किया था किसमें, क्लासिफिकेशन में। क्या क्लियर है? तो देखते हैं इसका आंसर क्या है। इसका आंसर है बी। क्या है? बी। चलिए तो क्वेश्चन नंबर थ्री बोल रहा है, in which of the following kingdom are archaea and nitrogen fixing organism classified. तो बताइए archaea bacteria and nitrogen fixing organism किस किंगडम uh, में प्रेजेंट होते हैं? आगरा बोल रहा है एनिमिलिया, बॉम्बे बोल रहा है नहीं किंगडम प्लांटी, वहीं पर चेन्नई बोल रहा है मोनेरा मोनेरा मोनेरा, और डी जो है दिल्ली बोल रहा है फंजाई। तो जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। पांच सेकंड है, one two three four and five. Time up, time up. जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर होगा मोनेरा। क्या होगा? किंगडम मोनेरा। तो मोनेरा में क्या प्रेजेंट होते हैं आपके? आर्की बैक्टीरिया, यू बैक्टीरिया, ठीक है। तो nitro nitrogen fixing bacteria and archaebacteria किसमें प्रेजेंट होते हैं? किंगडम मोनेरा में। क्लियर है? तो इसका आंसर क्या जाएगा? थर्ड। क्या जाएगा? थर्ड। चलिए तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, Bentham and Hooker gave which system of classification. Bentham and Hooker ने कौन सा सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन दिया था? जल्दी बताइए, जल्दी बताइए कौन सा सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन दिया था? Agra, numerical, Bombay phylogenetic, Chennai artificial and Delhi natural. जल्दी बताइए क्या आंसर होगा। One two three four and five. आपका समय समाप्त होता है। क्या आपने आंसर कर दिया है? क्या आपने अपना आंसर लॉक कर दिया है? तो इसका आंसर है नेचुरल। क्या है? Natural system of classification. तो देखते हैं क्या आंसर जाता है इसका, देखते हैं इसका आंसर क्या है। इसका आंसर है नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन। क्या होगा? Natural system of classification. Screenshot ले लिया, आप स्क्रीनशॉट लेते चलिए, आप स्क्रीनशॉट लेते चलिए। क्या क्लियर है? चलिए तो क्वेश्चन नंबर फाइव है, What is the main basis of classification in the five kingdom classification? तो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन का क्या बेसिस था, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए। आपके पास है पाँच सेकेंड, आपको पाँच सेकेंड में आंसर करना है। One two three four five and time up. चलिए तो बताइए क्या होगा, क्या हुआ, आपका आंसर हो गया, आपने आंसर लॉक कर दिया है क्या? चलिए तो मैं बोलती हूँ, जो आर एच विटेकर ने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया था उसमें उन्होंने क्या बेसिस रखे थे क्लासिफिकेशन के। तो मैंने आपको एक चीज़ की रिक्वेस्ट करी थी, प्लीज़ फिजिक्स केमिस्ट्री रट कर मत पढ़ो, है ना। मैंने बोला था ना, रट कर टेस्ट मत दो, है ना, टेस्ट मत दो, क्लियर है। तो पी से था फिजिक्स, क्या था फिजिक्स, सी था केमिस्ट्री, आर से था रिप्रोडक्शन, सॉरी आर से था रटो, यहाँ पर रट कर, टी से था टेस्ट मत दो, ठीक है, एम से क्या था मत दो, क्या क्लियर है? तो बताइए यहाँ पर क्या होगा इसका, जल्दी बताइए क्या होगा। पी से क्या था फाइलोजेनेटिक, क्या था फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप, क्या था फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप, क्या क्लियर है, फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप, क्या क्लियर है। वहीं पर सी से केमिस्ट्री से था क्या सेल स्ट्रक्चर, क्या था सेल स्ट्रक्चर, क्लियर है। वहीं पर आर से क्या था रिप्रोडक्शन, क्या था रिप्रोडक्शन, और टी से था थैलस ऑर्गेनाइजेशन, क्या था थैलस ऑर्गेनाइजेशन, और एम था मोड ऑफ न्यूट्रिशन, क्या था मोड ऑफ न्यूट्रिशन, क्या क्लियर है, क्या है मोड ऑफ न्यूट्रिशन। तो जल्दी बताइए क्या आंसर जाएगा इसका, क्या आंसर जाएगा बताइए जल्दी, इसका क्या आंसर जाएगा। इसमें से कोई है क्या, कोई मिल रहा है क्या, जल्दी बताइए। इसमें से मिल रहा है मैम मोड ऑफ न्यूट्रिशन, क्या मिल रहा है मोड ऑफ न्यूट्रिशन। तो मोड ऑफ न्यूट्रिशन इसका क्या होगा आंसर, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। यहाँ पर देखिए किसके बारे में बात कर रहे हैं, सेल वॉल के बारे में बात कर रहे हैं, क्लियर है। चलिए तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बढ़ें क्या, आगे बढ़ सकते हैं क्या? देखिए तो इसका आंसर क्या है? मोड ऑफ न्यूट्रिशन। क्या है? मोड ऑफ न्यूट्रिशन। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स बोल रहा है which of the following statement is false about the fungi. तो फंजाई के लिए कौन सा कथन गलत है, कौन सा स्टेटमेंट गलत है, जल्दी बताइए। ए है दे आर यूकैरियोट्स, क्या ये यूकैरियोट्स होते हैं, ये कथन गलत है या ये ऑप्शन गलत है? बी बोल रहा है दे आर हेट्रोट्रॉप्स, ये हेट्रोट्रॉप्स होते हैं, क्या ये गलत है? They possess a poorly cellulosic cell wall and D option none of these, कोई नहीं इसमें से। चले तो क्या आंसर होगा? आपके पास पाँच सेकेंड है, one two three four five, time up. चलिए तो क्या आंसर होगा भाई? फंजाई जो होती है वो तो यूकैरियोट ही होता है, ओके ये तो सही है। दे आर हेटेरोट्रॉप्स बिल्कुल सही है, सेप्रोफिटिक होते हैं। चलिए possess a poorly cell wall, ना बाबा ये तो क्या होती है यहाँ पर सेलुलोजिक सेल वॉल होती है। क्या होती है जल्दी बताइए, सेलुलोजिक होती है क्या होती है क्या बताइए, क्या होती है? काइटिन की होती है। किसकी? काइटिन। क्या होती है? काइटिन, है ना, किसकी बनी होती है? काइटिन की। तो इसका ऑप्शन जो है सी वो सही जाएगा। चलिए देखते हैं क्या जाएगा यहाँ पर, मतलब सही मतलब ये गलत है, ये क्या है गलत, ये दोनों क्या है सही, और यहाँ पर उन्होंने क्या पूछा है फॉल्स पूछा है, क्या पूछा है फॉल्स। क्लियर है? तो यहाँ पर सेलुलोजिक ना होकर कौन सी होती है, काइटिन की होती है। किसकी होती है? काइटिन की। क्या क्लियर है? तो आगे बढ़ सकते हैं क्या, आपकी परमिशन है क्या? चलिए तो सी ऑप्शन क्या है सही। अब डी वाले ऑप्शन पे सॉरी हम जाते हैं question number seven, that is African sleeping sickness is caused by. ठीक है, तो अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस के लिए कौन सा प्रोटोजोअन रिस्पॉन्सिबल है, कौन सा प्रोटोजोअन रिस्पॉन्सिबल है? बिल्कुल मैंने पहले भी समझा दिया, मेरे से ये मत बोलना मैम हमें भी स्लीपिंग सिकनेस हो गई है, है ना, मत बोलना प्लीज़ प्लीज़ मत बोलना, है ना। चलिए ये कौन सी अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस है? देखो ट्रेफेनोजोमा क्रूजी, ट्रेफेनोजोमा टेंजेला, ट्रेफेनोजोमा रोडेसियन और ट्रेफेनोजोमा गैम्बियंस। क्या होगा आंसर जल्दी बताइए, क्या आंसर होगा इसका, जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। आपको पाँच सेकंड मिलते हैं, पाँच सेकंड में आपको आंसर, तुक्का ना मारना प्लीज, तुक्का नहीं मारना। One two three four and five, ये आप ncert में लिख लेना, अपने ncert में लिख लेना क्या होता है ट्रिपेनोजोमा गैम्बियंस, क्या होता है ट्रिपेनोजोमा गैम्बियंस। क्या क्लियर है? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। ओके आगे बढ़े क्या? चलिए तो आंसर क्या है? ट्रिपेनोसोमा गैम्बियंस। क्या है? ट्रिपेनोसोमा गैम्बियंस। चलिए आगे बढ़े। अब देखिए क्वेश्चन नंबर एट है, Linnaeus evolved a system of nomenclature, है ना। लीनियस जो है इसने कौन सा सिस्टम ऑफ नोमेनक्लेचर को क्या किया था, इवॉल्व किया था? वर्नाकुलर को, मोनोमियल को, पॉलीमिनियल को या बाइनोमियल को? जल्दी बताइए। बहुत इजी सवाल, बहुत इजी। बोलेंगे अरे मैम आप भी क्या यार, कैसे कैसे सवाल देते हो आप, इतने इजी सवाल, मतलब सच में, है ना। कोई बात नहीं, एक दो थोड़ा सा आ, वो क्या है, कभी कभी होता है ना, सो जाते एकदम से, तो उठाने के लिए क्या कि हाँ भाई बन तो रहा है, चलो, तो इसलिए आपको सब कुछ आना चाहिए, है ना। चलो तो बताइए क्या है। कई बार ऐसा होता है कि हम हार्ड क्वेश्चन तो कर लेते हैं, इजी क्वेश्चन क्या क्या करते हैं, भूल जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए आपको बीच बीच में मैं क्या दे रही हूँ, रिकैप दे रही हूँ। क्या दे रही हूँ, रिकैप। चलो तो क्या है, A vernacular, B monomial, C polynomial and D binomial. क्या आंसर होगा? पाँच सेकंड है, वन, मेरा सेकंड थोड़ा सा तेज चलता है, क्लियर है। One two three four and five, time up, time up. चलिए तो बताइए कौन सा होगा इसका आंसर। अरे मैम बाइनोमियल नोमेनक्लेचर दिया था इन्होंने, तो क्या दिया था, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर। क्या क्लियर है, जल्दी बताइए। तो देखते हैं इसका आंसर क्या है, इसका आंसर क्या है देखते हैं। चलिए तो इसका आंसर है डी। क्या है, डी। चलिए क्वेश्चन नंबर, इसका आपने स्क्रीनशॉट ले लिया क्या? जल्दी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ बोल रहा है phylogenetic classification is based on. जल्दी बताइए फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन जो होता है वो किस पे बेस होता है, किस पर, जल्दी बताइए। ऑप्शन ए है ओवरऑल सिमिलैरिटीज, बी है हैबिट्स ऑफ प्लांट, सी है common evolutionary descendants and D है ऑल ऑफ these. सब पर डिपेंड करता है। जल्दी बताइए क्या किस पर बेस्ड है, किस पर बेस्ड है, जल्दी बताइए। अरे कितनी बार पढ़ा चुकी हूँ ये तो मैं, जल्दी बताइए क्या आंसर होगा। One two three four and five, time up, समय समाप्त हुआ आपका। तो इसका आंसर जाएगा आपका सी। क्या जाएगा, सी। क्या जाएगा जल्दी बताइए, सी आंसर जाएगा, सी करेक्ट आंसर है। जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। ओके देखते हैं क्या आंसर है। तो इसका आंसर है सी। चलिए तो जल्दी से क्वेश्चन नंबर टेन पढ़िए। टेन क्या बोल रहा है, जल्दी पढ़िए टेन, जल्दी टेन पढ़िए। ओके पढ़ लिया। तो देखिए static concept of species was proposed by, ठीक है, स्टैटिक कॉन्सेप्ट, स्पीसीज का स्टैटिक कॉन्सेप्ट किसने दिया था, किसने प्रपोज किया था? Option A Darwin, option B Theophrastus, option C Linnaeus and option D de Candolle, A P de Candolle. क्या क्लियर है? चलिए तो कौन सा ऑप्शन सही है? पाँच सेकंड आपके शुरू होते हैं अब। One two three four and five. Time आप जल्दी बताइए कौन सा होगा। स्टैटिक कॉन्सेप्ट ऑफ स्पीसीज दिया था आपके लीनियस ने। किसने दिया था? लीनियस। इसको याद रखना, आपके ncert पे लिख लो। क्लियर है? किसने दिया था? लीनियस ने दिया था। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या आंसर है। इसका आंसर है लीनियस। क्या है? लीनियस। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ की तरफ। किसकी तरफ? क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ की तरफ। The protist have which of the following. इसमें से ये जो चार ऑप्शन है जिसमें से कौन सा प्रोटिस्ट के लिए है। चलिए तो ऑप्शन ये बोल रहा है कि free nucleic acid aggregates, B है nucleoprotein in direct contact with the rest of the cell substance, C option है membrane bound nucleoprotein within the cytoplasm and D option है nucleoprotein condense together to in a loose mass. जल्दी बताइए कौन सा ऑप्शन सही है, जल्दी बताइए। प्रोकैरियोट्स जो सॉरी प्रोटिस्टा जो होता है वो यूकैरियोटिक सेल है या प्रोकैरियोटिक सेल है? जल्दी बताइए, प्रोकैरियोटिक सेल है या यूकैरियोटिक है? जल्दी बताइए। क्या आपको हिंट मिल चुका है? जल्दी बताइए, क्या आपको हिंट मिल गया? तो आपके पाँच सेकंड होते हैं अब start. One two three four and five. Time up, time up. चलिए तो इसका आंसर क्या जाएगा? क्योंकि यूकैरियोटिक सेल होते हैं और यूकैरियोटिक सेल में क्या होता है? यूकैरियोटिक सेल है तो यूकैरियोटिक सेल में जो न्यूक्लियोप्रोटीन होते हैं वो मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल से क्या होता है? मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियोप्रोटीन प्रेजेंट होता है with in the cytoplasm. Clear है? मतलब यहाँ पर क्या प्रेजेंट होता है? ट्रू न्यूक्लियस। क्या होता है? ट्रू न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। और कहाँ पर होता है? साइटोप्लाज्म के अंदर। बट प्रोकैरियोटिक सेल में ऐसा नहीं होता। उसका जो न्यूक्लियोप्रोटीन है, मतलब न्यूक्लिक एसिड हम बात करें तो वो न्यूक्लिक एसिड किससे कवर नहीं होता? जल्दी बताइए, किससे कवर नहीं होता? न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से कवर नहीं होता। क्या क्लियर है? चलिए तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। आंसर सी जाएगा। क्या जाएगा? सी। चलिए तो आगे बढ़े क्या? तो ऑप्शन सी इज करेक्ट. चलिए तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। Genes of tobacco mosaic virus are, पढ़ाया हुआ है मैंने। चलिए बताइए, तो टोबैको मोज़ेक वायरस के जो जीन्स है वो कैसे होते हैं? डबल स्टैंडर्ड आरएनए होते हैं, सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए होते हैं, डबल स्टैंडर्ड डीएनए होते हैं या प्रोटीनेशियस होते हैं? जल्दी बताइए क्या ऑप्शन सही है यहाँ पर, जल्दी बता दीजिए क्या ऑप्शन सही है। One two three four and five. Time up. चलिए तो इसका आंसर जाएगा सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए। मैंने लिखवाया था क्या होता है इसके अंदर genetic material, single stranded RNA. चलिए देखते हैं क्या मैं सही हूँ, देखते हैं क्या मैं सही हूँ। तो मैं सही हूँ। क्या आप सही है? जल्दी बताइए आपके अभी तक कितने क्वेश्चन सही हुए। मेरे तो ट्वेल्व में से ट्वेल्व क्वेश्चन सही निकले, ठीक है, मतलब मैं अपना होमवर्क करके आई हूँ। क्या आप अपना होमवर्क करे हुए हो? क्या आपने रिवीजन किया हुआ है? आपको सब कुछ क्लियर है क्या? चलिए तो blue green algae belongs to which group, जल्दी बता दीजिए किस, किस ग्रुप से बिलोंग करती है ब्लू ग्रीन एल्गी? प्रोटिस्टा से, प्रोकैरियोट से, फंजाई से या ब्रायोफाइट से? मैम फंजाई से या प्रोटिस्टा से, जल्दी बताइए। क्या मैम ब्रायोफाइट से या प्रोकैरियोट से, जल्दी बताइए क्या होगा। अरे ब्लू ग्रीन एल्गी तो मैंने बोला था ना कि एल्गी नहीं होती, ये तो क्या होता है, साइनोबैक्टीरिया होता है। क्या होता है? साइनोबैक्टीरिया, ठीक है। और साइनोबैक्टीरिया क्या है? बैक्टीरिया है, तो ये तो क्या होंगे, प्रोकैरियोट्स होंगे। क्या होंगे? प्रोकैरियोट्स। क्या क्लियर हुआ? जल्दी बताइए क्या क्लियर हुआ या नहीं। तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा। क्लियर है? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए आगे बढ़े क्या? Okay, question number fourteen, T O Diener discovered bacteriophage, infectious protein, free infectious DNA या फ्री इन्फेक्शियस आरएनए। जल्दी बताइए इन्होंने किसको डिस्कवर किया था, जल्दी बताइए किसको डिस्कवर किया था? फ्री इन्फेक्शियस प्रोटीन को, फ्री इन्फेक्शियस डीएनए को या फ्री इन्फेक्शियस आरएनए को? जल्दी बताइए किसको किया था इन्होंने डिस्कवर। जल्दी जल्दी जल्दी, किसके बारे में बताया था इन्होंने, वायरस के बारे में या वायरॉइड के बारे में? जल्दी बताइए किसके बारे में बताया था, वायरस या वायरॉइड? चलिए आपका पांच सेकंड होते हैं start. One two three four and five. चलिए टाइम अप। इन्होंने बताया था वायरॉइड के बारे में। किसके बारे में? वायरॉइड। और वायरॉइड का मतलब क्या होता है जल्दी बताइए। वायरॉइड का मतलब होता है न्यूक्लियर, जो उसका जेनेटिक मटेरियल होता है उसके ऊपर प्रोटीन का कोट प्रेजेंट नहीं होता, मतलब virus devoid of viral membrane is called viroid. Clear है? मतलब है वायरस जैसे ही, बट इसके ऊपर प्रोटीन की कवरिंग नहीं होती और इसका मॉलिक्यूलर वेट वायरस से कम होता है। तो इसमें क्या है, ये इन्होंने किसके बारे में बात करी थी? फ्री इन्फेक्शियस आरएनए, क्योंकि उसका जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो क्या होता है? सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए। क्या होता है? सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए। तो यहाँ पर क्या है? Free infectious RNA.
आ, आ, जो आपका क्वेश्चन नंबर 14 है उसका डी ऑप्शन क्या है, करेक्ट। देखते हैं क्या सही है या नहीं। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, करेक्ट। क्या क्लियर है? तो यहाँ पर इन्होंने किसके बारे में बात करी है, वायरॉइड के बारे में। किसके बारे में, वायरॉइड। ठीक है, तो ये कौन है, वायरॉइड से। चलिए तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, आगे बढ़े। अब देखिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 बोल रहा है which statement is false for capsid. Capsid क्या होता है? कुछ दिमाग के घोड़े, घोड़े जो है वो दौड़े क्या? जल्दी बताइए, दिमाग के घोड़े दौड़े क्या? जल्दी बताइए। चलिए तो पहला ऑप्शन बोल रहा है इट कंसिस्ट ऑफ कैप्सोमेयर, ठीक है। बी ऑप्शन है this is outer most layer of most virus. Option C है they are arrange in random geometrical structure and D है इट प्रोटेक्ट्स जेनेटिक मटेरियल। इसमें से क्या फॉल्स है, क्या गलत है कैप्सिड के लिए? जल्दी से 5 सेकंड है, बहुत इजी क्वेश्चन है। 1 2 3 4 एंड 5। टाइम अप, टाइम अप, जल्दी बताइए क्या सही है। चलिए तो कौन सा सही है भाई? ये कंसिस्ट होता है कैप्सोमेयर से, सही है। ये कैप्सिड की यूनिट क्या होती है, स्मॉल यूनिट क्या होती है, कैप्सोमेयर। तो पहला ऑप्शन तो करेक्ट। दूसरा ऑप्शन बोल रहा है कि ये आउटर मोस्ट लेयर होती है वायरस की, हाँ बिल्कुल होती है, क्योंकि ये तो क्या होता है, प्रोटीन कोट होता है। क्या होता है, प्रोटीन कोट। क्लियर है, क्या होता है, प्रोटीन कोट। क्या क्लियर है? चलिए ऑप्शन सी है they are arrange in random geometrical structure. Random geometrical structure नहीं होता है यहाँ पर। जो जियोमेट्रिकल स्ट्रक्चर होता है या तो वो पॉलीहेड्रल होगा, क्या होगा, पॉलीहेड्रल होगा, या क्या होगा, और, और स्पाइरल होगा। क्या होगा, स्पाइरल, है ना, या तो क्या होगा, स्पाइरल ही होगा। क्या क्लियर है? तो ये तो गलत हो गया। क्लियर है? और इट प्रोटेक्ट जेनेटिक मटेरियल, बिल्कुल ये किसको, ये जो कैप्सिड है किसको प्रोटेक्ट कर रहा है, जेनेटिक मटेरियल को, तो ये ऑप्शन भी सही। तो गलत कौन सा जाएगा जल्दी बताइए। गलत जाएगा आपका सी ऑप्शन। क्या जाएगा, सी ऑप्शन। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। ओके आगे बढ़े, चलिए देखते हैं इसका आंसर। इसका आंसर है सी। क्या है इसका आंसर, सी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले क्या, क्वेश्चन नंबर 16 है which one does not belong to deuteromycetes. किससे बिलोंग नहीं करता, ड्यूटेरोमाइसिटीज से। ड्यूटेरोमाइसिटीज को हम क्या बोलते हैं, इम्परफेक्ट। क्या बोलते हैं, इम्परफेक्ट फंजाई। क्या बोलते हैं, इम्परफेक्ट फंजाई। और, और क्या बोलते हैं इसमें, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या होता है, एब्सेंट। क्या होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है वो क्या होता है, एब्सेंट।
ठीक है, चलिए तो जल्दी बताइए इसमें से कौन बिलोंग नहीं करता, मतलब इसमें से कौन सा जो है किसका एग्जाम्पल नहीं है, ड्यूटेरोमाइसिटीज का एग्जाम्पल नहीं है। क्या मैंने आपको इसकी ट्रिक बताई थी? जल्दी बताइए। यूपीए कैन एक्ट मतलब बैड पिगीज है ना, क्या था? बैड पिगीज, तो B A D bad piggies, ठीक है। तो ड्यूटेरो में हमको जाना, किसमें जाना है? ड्यूटेरो में। तो हमने क्या देखा था? Can sorry U P A can act Ram, ठीक है। तो यहाँ पर ए से क्या था, मैंने जीएसटी लगाई थी ना इन पर, क्या लगाई थी? जीएसटी। तो ए टी से क्या था? ऑल्टरनेरिया, क्या था? ऑल्टरनेरिया, क्लियर है। और फिर सी से क्या था? कलेक्टोट्राइकम था ना। क्या दिख रहा है आपको? क्या दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? कलेक्टोट्राइकम। और क्या था? टी से क्या था? ट्राइकोडर्मा, क्या था? ट्राइकोडर्मा। तो देख लो ऑप्शन कौन सा नहीं मिल रहा आपको। यूस्टिलागो, यूस्टिलागो तो किसका है जल्दी बताइए। यूस्टिलागो तो बेसिडियोमाइसिटीज का एग्जाम्पल है, किसका? बेसिडियोमाइसिटीज का। क्या क्लियर है? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। ओके, क्या आगे बढ़ सकते हैं? देखते हैं क्या आंसर है। क्या आंसर है इसका? सी। क्या है? सी, मतलब यूस्टिलागो। क्लियर है? तो क्वेश्चन नंबर 17 है, which is not a part of the sexual cycle of fungi. Sexual cycle, fungi की सेक्सुअल साइकिल का कौन सा पार्ट नहीं है? ये तो मैंने काफ़ी बार पढ़ा चुकी हूँ आपको। जल्दी से बताइए इसमें से कौन सा सही ऑप्शन है, मतलब कौन सा नहीं पार्ट है। ओके, पाँच सेकेंड आपके स्टार्ट होते हैं। Two three four five, time up, time up. चलिए तो क्या होगा? प्लाज्मोगैमी तो होगा। प्लाज्मोगैमी में क्या होता है? फ्यूजन ऑफ प्रोटोप्लाज्म, तो ये तो होता है फ्यूजन ऑफ प्रोटोप्लाज्म और साइटोप्लाज्म, ये तो होता है मैम। देन उसके बाद माइटोसिस होती है क्या? जल्दी बताइए। क्या कैरियोगैमी होती है? बिल्कुल होती है। फ्यूजन ऑफ फ्यूजन ऑफ न्यूक्लियस, ठीक है, या न्यूक्लियाई, ठीक है। देन मियोसिस होती है क्या? जल्दी बताइए, क्या मियोसिस होती है? बताइए क्या होते हैं ये? हैप्लॉइड होते हैं। क्या होते हैं? हैप्लॉइड। और जाइगोट बनता है तो जाइगोट में क्या होती है? जाइगोटिक मियोसिस होती है। तो ये तो होगा, क्या नहीं होगा? ये नहीं होगा, माइटोसिस नहीं होगा। क्या क्लियर है? जल्दी बताइए क्या क्लियर है। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से इसका, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। इतना क्लियर हुआ तो हटा दूं मैं। देखिए आंसर क्या है, तो आंसर क्या होगा? माइटोसिस। क्या होगा? माइटोसिस। जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, ले लिए स्क्रीनशॉट। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ। किसकी तरफ? 18 की तरफ। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 18 बोल रहा है which one is sexual spore. इसमें से सेक्सुअल स्पोर कौन से हैं? मतलब हम फंजाई की बात कर रहे हैं, क्योंकि ये सारे स्पोर्स जो दिख रहे हैं वो किसके हैं? फंजाई के। क्या आपको कुछ याद है? क्या आपको सेक्सुअल स्पोर के बारे में कुछ याद है? जल्दी बताइए। तो आपको मिलते हैं 5 सेकेंड, आपके 5 सेकेंड स्टार्ट हो चुके हैं। चलिए 1 2 3 4 एंड 5। टाइम अप, टाइम अप, जल्दी बताइए। तो हमने पढ़े थे स्पोर्स, हमने क्या पढ़े थे? स्पोर्स, ठीक है। तो स्पोर्स में हमने पढ़े थे दो टाइप के स्पोर्स, है ना। एक होते हैं एसेक्सुअल स्पोर, स्पोर और दूसरे होते हैं सेक्सुअल स्पोर, ठीक है। तो अपन ने क्या पढ़ा था कि एक्सेप्ट, क्या पढ़ा था? Except, except, except ascospore, basidiospore, oospore and zygospore, है ना। Except ascospore, basidiospore, oospore and zygospore, all the spores are asexual spore, ठीक है। तो हम क्या बोल रहे हैं? All the spores are except this, all the spores are asexual spore, ठीक है। इनको छोड़कर all the spores are asexual spore. क्या क्लियर है? तो मैं ये बोल दूं या आपको कंफ्यूजन ना हो तो मैं इसको हटा दूं, तो ये सारे क्या है? सेक्सुअल स्पोर है। इसके अलावा क्या होंगे सारे के सारे? एसेक्सुअल स्पोर, है ना। तो मैं बोल दूं, यहाँ पर बोल सकते हैं हम ये चीज कि except, except बेसिडियोस्पोर, ठीक है, और बेसिडियोस्पोर, एस्कोस्पोर, ऊस्पोर एंड जाइगोस्पोर। इनको छोड़कर, इनको छोड़कर all the spores are, all the spores are, जल्दी बताइए क्या होते हैं? एसेक्सुअल स्पोर, है ना। तो इनको छोड़कर, इन चार स्पोर को छोड़कर क्या होते हैं? बाकी सारे क्या होते हैं? एसेक्सुअल स्पोर। क्या क्लियर है? जल्दी बताइए, क्या क्लियर है या नहीं? जल्दी बताइए, क्या आपको क्लियर है? क्या आपको क्लियर है? जल्दी बताइए, क्या आपको क्लियर है ये? क्या आपको ये क्लियर है? चलिए एक मिनट, ये पूरा सिलेक्ट, चलिए तो इसको छोड़कर बाकी सारे स्पोर्स कैसे होते हैं? एसेक्सुअल स्पोर्स, ठीक है। तो देखिए कौन से स्पोर्स इसमें से है एसेक्सुअल, कौन कौन से एसेक्सुअल है इसमें? देखिए मैम जूस्पोर एसेक्सुअल है, कोनिडिया एसेक्सुअल है, स्पोरेंजियोस्पोर, ये सारे के सारे क्या है? एसेक्सुअल है। क्या है? एसेक्सुअल। और इन्होंने किसके बारे में पूछा? सेक्सुअल के बारे में पूछा है। ये तो तीनों क्या हो गए? एसेक्सुअल। तो ये हो जाएगा आपका सेक्सुअल, क्योंकि देखिए ये यहाँ पर क्या आया है? सेक्सुअल स्पोर के अंदर। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। ओके, क्या आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया है? चले तो आगे बढ़े। ओके ओके ओके, चलो भाई आपको सब क्लियर हो गया, क्रिस्टल क्लियर हो गया। इसका आंसर क्या है? एस्कोस्पोर। क्या है? एस्कोस्पोर। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है व्हाट कॉज रेड टाइड्स। ठीक है, रेड टाइड को कॉज कौन करता है? जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी फटाफट जल्दी बताइए, रेड टाइड को कौन कॉज करता है? रेड टाइड को कॉज करता है कौन? जल्दी बताइए। हिंट दे दिया मैंने, पाँच सेकंड है आपके पास, जल्दी से आंसर कीजिए। One two three four and five, time up, time up. चलिए तो उसका क्या है? डाइनो फ्लैजिलेट्स। क्या हो जाएंगे? डाइनो फ्लैजिलेट्स। क्लियर है? कौन हो जाएंगे? डाइनोफ्लैजिलेट्स। डाइनोफ्लैजिलेट के अंदर भी कौन? गोनियोलेक्स। कौन हो जाएगा? गोनियोलेक्स। ठीक है, तो गोनियोलेक्स जो होता है वो रेड टाइड के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। किसके लिए? रेड टाइड के लिए। अब रेड टाइड क्या होता है? रेड टाइड का मतलब होता है जो वेव्स होती है, सी की वेव्स जो होती है, तरंगे जो होती है, वो कैसी दिखती है? रेड कलर की दिखती है। क्यों दिखती है? डाइनोफ्लैजिलेट की वजह से। डाइनोफ्लैजिलेट की वजह से क्यों दिखती है?
उसके पिगमेंट की वजह से। क्या क्लियर है? उसके अंदर रेड कलर का पिगमेंट प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से ऐसा लगता है कि समुद्र में खून बह रहा है। क्या क्लियर है? चलिए तो इतना क्लियर हुआ। चलिए आगे देखते हैं क्या आंसर सही है इसका, देखते हैं देखते हैं। चलो तो इसका क्या आंसर सही है? गोनियोलिक्स। क्या है? गोनियोलिक्स। चलो तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी बोल रहा है व्हाट आर प्लांट डिकम्पोजर्स, कौन प्लांट डिकम्पोजर्स होते हैं? जल्दी से, बहुत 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 इजी क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन, जल्दी बताइए कौन इसका, कौन सा ए बी सी डी कौन सा आंसर होगा, जल्दी बताइए कौन सा आंसर होगा। आपके पास पाँच सेकंड है और आपका पाँच सेकंड स्टार्ट हो चुका है। One two three four and five. चलिए तो पाँच सेकंड आपके ख़त्म होते हैं। क्या आपने आंसर कर दिया? क्या सभी बच्चों ने आंसर कर दिया? जल्दी बताइए। तो देखते हैं यहाँ पर इसका क्या आंसर होगा। इसका आंसर होगा मोनेरा एंड फंजाई, क्योंकि बैक्टीरिया एंड फंजाई ही तो रिस्पॉन्सिबल है डिकम्पोजिशन के लिए। मैंने बोला था बैक्टीरिया और फंजाई इकोसिस्टम के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, क्योंकि अगर ये नहीं होते तो डिकम्पोजिशन की प्रोसेस नहीं होती और आपको जो मिनरल रिसाइकलिंग हो रही है, जो मिनरल रिसाइकलिंग हो रही है वो मिनरल रिसाइकलिंग नहीं होती और आपको वही मिनरल फिर से अवेलेबल नहीं होते। क्लियर है? चलिए, और ऐसे करके सारे मिनरल्स ख़त्म हो जाते और हम हम भी ख़त्म हो जाते। क्लियर है? चलिए तो इसका ऑप्शन जो ए है वो सही आंसर जाएगा। चेक कर लेते हैं एक बार, है ना, क्या हर्ज है, हो सकता है हम गलत हो जाएं कभी। तो ऑप्शन ए क्या है? करेक्ट है। क्या है ऑप्शन ए? क्या है? करेक्ट। क्या आगे बढ़े? चलिए तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की तरफ चलते हैं। क्या आपने अपने सीट की पेटी बांध ली है? क्या आपने अपनी सीट की पेटी बांध ली है? क्या आपने सीट बेल्ट लगा लिया है? क्या हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की तरफ उड़ान लेते हैं? चलिए तो हमने उड़ान ले ली है और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है diatoms do not decay quickly because, है ना, जो डायटम्स होते हैं वो डिके नहीं होते। डायटम्स क्या होते हैं जल्दी बताइए मैम? प्रोटिस्टा होते हैं, क्राइसोफाइट्स होते हैं, बिल्कुल सही। तो जो डायटम्स है वो इजीली क्विकली डिकम्पोज नहीं होते, किस वजह से नहीं होते? बहुत इजी सवाल है और बहुत फ्रिक्वेंटली पूछे जाने वाला सवाल है। आपके पास है पाँच सेकेंड और आपका सेकंड स्टार्ट होता है अब। चलिए one two three four and five, time up, time up. चलिए तो इसका आंसर क्या है? They are chitinous.
It has silicaceous walls, diatoms contain saline soil, their body is impervious to water. क्या इसका आंसर होगा? आई होप आपने तो अब तक कर दिया होगा, इतने फास्ट हो गए हो आप। चलिए, तो इसका जो वॉल होती है वो कैसी होती है? सिलीशियस वॉल होती है, इसलिए मतलब इसकी जो सेल वॉल होती है, है ना, इसमें क्या प्रेजेंट होते हैं? फ्रस्ट्यूल प्रेजेंट होते हैं। सपोज ये क्या है, इसकी सेल वॉल है। क्या है इसकी? सेल वॉल है। चलो थोड़ा सा अच्छे से बना देते हैं। ये क्या है इसकी, ठीक है। तो इसकी जो सेल वॉल जो होती है उस पर क्या प्रेजेंट होता है? सिलिका प्रेजेंट होता है। क्या होता है? सिलिका। क्लियर है? तो इसकी सेल वॉल पे क्या प्रेजेंट होता है? सिलिका। इसकी वजह से इसकी सेल वॉल क्या होती है? इनडिस्ट्रक्टिबल। क्या होती है? इनडिस्ट्रक्टिबल। क्या क्लियर है? तो इसका ऑप्शन जो आ, क्या है, बी जो है वो करेक्ट जाएगा। क्या जाएगा? बी ऑप्शन करेक्ट जाएगा। क्या क्लियर है? चलिए तो देखते हैं, देखते हैं इसका सही आंसर क्या है, बी। इसका सही आंसर क्या है? बी। क्या आपको इतना क्लियर हुआ? जल्दी बताइए क्या इतना क्लियर हो गया है आपको? क्या हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की तरफ चलते हैं? चलिए तो क्वेश्चन नंबर टू है स्पोरोचेट्स आर. क्या होते हैं स्पोरोचेट्स? जल्दी बताइए। तो स्पोरोचेट्स क्या होते हैं बताइए, जिसका शेप क्या होता है? स्पाइरली। क्या होते हैं ये? स्पाइरली होते हैं। क्या होते हैं? स्पाइरली। और स्पाइरली कौन होते हैं? बैक्टीरिया, क्लास ऑफ वायरस और क्लास ऑफ इंसेक्ट्स और फंजाई। बहुत इजी क्वेश्चन है, जल्दी बताइए, हमने पढ़ा है क्लासिफिकेशन में, जल्दी बता दीजिए। आपका समय होता है स्टार्ट, वन टू थ्री फोर and five. चलिए टाइम अप, टाइम अप। तो देखते हैं क्या ऑप्शन सही जाता है। इसका ऑप्शन ए क्या है सही, बैक्टीरिया, है ना। स्पाइरुलम पढ़ते हैं हम, वो कैसे शेप के होते हैं? स्पाइरल शेप के होते हैं। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? बैक्टीरिया। क्या आ जाएगा? बैक्टीरिया। तो ऑप्शन ए जो होगा वो क्या हो जाएगा? करेक्ट। क्या क्लियर है? चलिए तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, मैं हटा देती हूँ और इसका आंसर एक बार चेक कर लेते हैं संतुष्टि के लिए आपकी और मेरी दोनों की। चलिए तो ऑप्शन ए जो है वो क्या हो गया? करेक्ट। चलिए तो ऑप्शन ट्वेंटी, जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है वो क्या बोलता है, जरा सुनते हैं। ये बोल रहा है जी genetic recombination can happens in prokaryote during. मैंने आपको ये पढ़ाया हुआ है, जल्दी बताइए क्या होता है, किसके थ्रू होता है? ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसडक्शन, कॉन्जुगेशन या ऑल ऑफ दीज। आपका समय होता है अब।
शुरू। चलिए तो शुरू हो चुका है आपका समय। जल्दी से बता दीजिए कि इसका आंसर क्या है। A B C and D. जल्दी बताइए क्या होगा, जल्दी बताइए। ओके, खत्म आपका टाइम। इसका आंसर होगा डी। क्या होगा? डी, क्योंकि कॉन्जुगेशन के थ्रू भी ये क्या करते हैं, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन करते हैं, ट्रांसडक्शन के थ्रू भी एंड कॉन्जुगेशन के थ्रू भी। अब मैम ये क्या होता है नहीं पता हमें, चलो तो ट्रांसफॉर्मेशन बताते हैं क्या होता है। चलिए, ये है एक मीडियम, एक क्या है मीडियम। इस मीडियम में क्या प्रेजेंट है, एक जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट है, मतलब इस मीडियम में प्रेजेंट है डीएनए। क्या प्रेजेंट है? डीएनए। और यहाँ पर प्रेजेंट है एक बैक्टीरिया। क्या प्रेजेंट है? एक बैक्टीरिया, जिसके पास उसका खुद का क्या है, डीएनए है। क्या है उसका खुद का डीएनए है। तो ये उसका क्या है, खुद का डीएनए। क्लियर है? तो होता क्या है, मीडियम से क्या हो जाता है, ये डीएनए कहाँ पर आ जाता है, बैक्टीरियल सेल के अंदर। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशन। ये क्या हुआ, ट्रांसफॉर्मेशन। तो ये क्या हो गया, ट्रांसफॉर्मेशन। तो यहाँ पर देखिए जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन हुआ कि नहीं, दूसरा जेनेटिक मटेरियल इस बैक्टीरिया के अंदर आया। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशन। क्लियर है? दूसरा है दूसरा है ट्रांसडक्शन। तो ट्रांसडक्शन क्या होता है वो भी देख लेते हैं हम, है ना, इतनी देर क्यों करें ट्रांसडक्शन के लिए। तो देखिए ट्रांसडक्शन का मतलब क्या होता है, ये है बैक्टीरियल सेल, क्या है, बैक्टीरियल सेल, और इस बैक्टीरियल सेल के अंदर है इसका, इस बैक्टीरिया का जेनेटिक मटेरियल। क्या है, जेनेटिक मटेरियल। क्लियर है? और ये है बैक्टीरियोफेज। क्या है, बैक्टीरियोफेज, मतलब वो वायरस जो किसको इन्फेक्ट करता है, बैक्टीरिया को। किसको इन्फेक्ट करता है, बैक्टीरिया को। क्या क्लियर है? चलिए, तो ये है वो वायरस जो किसको इन्फेक्ट करता है, बैक्टीरिया को। क्या क्लियर है? चलिए, तो इसके अंदर क्या है, क्योंकि इन्फेक्ट कर रहा है तो इसके अंदर दूसरे का क्या होगा, दूसरे बैक्टीरिया का क्या होगा, जेनेटिक मटेरियल होगा, और वो क्या कर देगा, इसमें इसको ट्रांसमिट कर देगा। किसके थ्रू, लिटिक और लाइसोजेनिक साइकिल के थ्रू। किसके थ्रू, लिटिक और लाइसोजेनिक साइकिल के थ्रू। क्लियर है? तो ये क्या हो जाता है, ये होता है ट्रांसडक्शन। क्या होता है, ट्रांसडक्शन। क्या क्लियर है? वहीं पर हम बात करें किसकी, कॉन्जुगेशन की। तो कॉन्जुगेशन में क्या होता है, सपोज ये एक बैक्टीरिया है, ये क्या है, एक बैक्टीरिया है, ये दूसरा बैक्टीरिया है। क्लियर है? इस बैक्टीरिया को हमने बोला एफ पॉजिटिव बैक्टीरिया, किसको? इसको हमने बोला एफ पॉजिटिव बैक्टीरिया, क्योंकि ये तो इसका क्या हो गया, जेनेटिक मटेरियल, इसके पास भी जेनेटिक मटेरियल है इसका, क्लियर है। बट इसके पास एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए है। क्या है? एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए, जिसे हम प्लाज्मिड कहते हैं। क्या बोलते हैं? प्लाज्मिड। इस प्लाज्मिड की होने की वजह से इस बैक्टीरिया को हम एफ पॉजिटिव बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं? F positive. और ये जो पॉजिटिव एफ पॉजिटिव बैक्टीरिया है, इसके पास एक प्रेजेंट होती है pili, that is longer pili. ये क्या है? लॉन्गर पिलाई और सेक्स पिलाई। क्या होती है? लॉन्गर पिलाई और सेक्स पिलाई, सेक्स पिलाई और लॉन्गर पिलाई, ठीक है। तो होता क्या है, देखिए होता क्या है मैं बताती हूँ। पहले होगा इसका रेप्लिकेशन। क्या होगा? रेप्लिकेशन। और रेप्लिकेशन के बाद ये कहाँ चला जाएगा? दूसरे बैक्टीरियल सेल में। तो इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे? कॉन्जुगेशन। क्या बोलेंगे? कॉन्जुगेशन। तो ये है आपका कॉन्जुगेशन। क्या होगा? कॉन्जुगेशन। क्या क्लियर है? तो थर्ड पे ये ना कॉन्जुगेशन, ओके। तो ये आपको तीनों प्रोसेस समझ में आ गई जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन की, जल्दी बताइए। तो इन तीनों प्रोसेस में क्या हो रहा है, दूसरा डीएनए बैक्टीरियल सेल के अंदर एंटर हो रहा है, इसी को हम क्या बोलते हैं, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन। देखिए यहाँ पर भी मीडियम से आया, यहाँ पर बैक्टीरियोफेज ने अंदर छोड़ दिया, यहाँ पर इस सेल में ये वाला आ गया। इसको, इस प्लाज्मिड को हम बोलते हैं एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए। क्या बोलते हैं? एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए। और इस प्लाज्मिड में प्रेजेंट होते हैं एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन, क्लियर है, जो कि इस बैक्टीरिया को रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है। किसके लिए? एंटीबायोटिक्स के लिए। क्या क्लियर है? जल्दी बताइए, क्या क्लियर है या नहीं? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। हम आगे बढ़ सकते हैं। तो इसका जो आंसर है ऑप्शन डी सही हो गया। क्या क्लियर है? चलिए तो क्वेश्चन नंबर 24 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 है फंगल सेल वॉल्स है। फंगल सेल वॉल जो होती है वो किससे बनी होती है? हेमीसेल्यूलोज से, सेल्यूलोज से, काइटिन से या पैक्टिन से? जल्दी बताइए, इससे इजी क्वेश्चन तो क्या ही बनाऊंगी मैं, क्या ही क्वेश्चन बनाऊंगी, जल्दी बताओ। तो इसका क्या ऑप्शन सही जाएगा? One two three four and five. आपका समय होता है समाप्त। जल्दी बताइए इसका क्या ऑप्शन सही है, जल्दी बताइए। आपका आंसर आ चुका होगा तो मैं भी अपना आंसर दे देती हूँ, काइटिन। ठीक है, फंगल सेल वॉल किससे बनी होती है? काइटिन से बनी होती है। किससे? काइटिन। और काइटिन क्या होता है? होमोपॉलीसेकेराइड। क्या होता है? होमोपॉलीसेकेराइड।
क्या होता है? होमोपॉलीसेकेराइड। क्या क्लियर है? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए इसका। ओके, आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा और मैं हटा सकती हूँ। तो देखते हैं इसका आंसर क्या है। इसका आंसर है सी, काइटिन। क्या है? काइटिन। क्या क्लियर है? अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की तरफ, जो कि है heterocyst in Nostoc participates in. जो नॉस्टॉक का हेट्रोसिस्ट होता है वो किसमें पार्टिसिपेट करता है? ऑप्शन ए है नाइट्रोजन फिक्सेशन में, ऑप्शन बी है फ्रेगमेंटेशन में, ऑप्शन सी है फूड स्टोरेज में एंड ऑप्शन डी है सिम्बायोटिक रिलेशन में। क्या ऑप्शन सही जाएगा? जल्दी बताइए इसका कौन सा ऑप्शन सही जाएगा। आपका टाइम होता है शुरू अब। One two three four and five. Time up, time up, time up. चलिए तो इसका ऑप्शन ए क्या होगा? करेक्ट। जो हेट्रोसिस्ट होती है नॉस्टॉक की, वहाँ पर क्या होता है? नाइट्रोजन फिक्सेशन। वहाँ पे कौन सा एंजाइम प्रेजेंट होता है? नाइट्रोजिनेज। कौन सा एंजाइम प्रेजेंट होता है? नाइट्रोजिनेज। तो एक बार मैं दिखा देती हूँ आपको, देखिए ये क्या है? फिलामेंट्स है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होती है? एक कवरिंग प्रेजेंट होती है, सिस्ट फॉर्म हो जाता है जो कि डिफरेंट होता है बाकी से, इसलिए हम इसे क्या बोलते हैं? हेटेरोसिस्ट। क्या बोलते हैं? हेटेरोसिस्ट। नॉस्टॉक जो होता है वो क्या करता है? नॉस्टॉक जो होता है वो क्या करता है? आ, आपका फोटोसिंथेसिस करता है। क्या करता है? फोटोसिंथेसिस। तो ये दूसरे जो इसके फिलामेंट्स है इसमें दोनों प्रेजेंट होता है। क्या? पी एस वन भी प्रेजेंट होता है, मतलब फोटोसिस्टम वन भी प्रेजेंट होता है एंड फोटोसिस्टम टू भी प्रेजेंट होता है। डोंट वरी, अगर नहीं पता तो कोई बात नहीं है, हम फोटोसिंथेसिस जब पढ़ेंगे वहां पर हम फोटोसिस्टम के बारे में अच्छे से पढ़ेंगे। क्या क्लियर है? तो फोटोसिस्टम वन एंड टू दोनों प्रेजेंट होता है, मतलब यहाँ पर cyclic and non cyclic photophosphorylation दोनों होता है, बट यहाँ पर सिर्फ प्रेजेंट होता है कौन सा? फोटोसिस्टम वन। क्या प्रेजेंट होता है? फोटोसिस्टम वन। क्लियर है? यहाँ पर ओनली फोटोसिस्टम वन प्रेजेंट होता है, ओनली। क्लियर है? चलिए, तो यहाँ पर कौन सा एंजाइम होता है? नाइट्रोजनेज एंजाइम होता है। कौन होता है? नाइट्रोजनेज एंजाइम, जो कि क्या कराता है? नाइट्रोजन फिक्सेशन कराता है। क्या कराता है? नाइट्रोजनेज एंजाइम क्या कराता है? Nitrogen fixation N two fixation. Clear है? और ये जो नाइट्रोजनेज एंजाइम है ये O2 की प्रेजेंस में सर्वाइव नहीं कर सकता, इसलिए हमने यहाँ पर सिस्ट बनाई है कि यहाँ पर कैसी कंडीशन प्रेजेंट हो सके, एन एरोबिक कंडीशन प्रेजेंट हो सके। क्लियर है? और इसीलिए यहाँ पर फोटो सिस्टम टू प्रेजेंट नहीं है, क्योंकि फोटो सिस्टम टू और फोटो सिस्टम वन जब दोनों प्रेजेंट होते हैं तो नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन होता है और वाटर की स्प्लिटिंग होती है, मतलब फोटोलिसिस ऑफ वाटर होता है और उसका बाय प्रोडक्ट निकलता है ऑक्सीजन। इसीलिए तो आपको एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन मिल रही है प्लांट की वजह से। क्लियर है? चलिए, तो यहाँ पर क्यों ऐसा हो रहा है समझ में आया, क्यों यहाँ पर फोटो सिस्टम टू नहीं है? क्योंकि हमें कैसी कंडीशन बनानी है, यहाँ पर हमें एन एरोबिक कंडीशन बनानी है, क्योंकि नाइट्रोजनस जो एंजाइम होता है वो एरोबिक कंडीशन में क्या हो जाता है, इनएक्टिव। क्या क्लियर है? चलिए तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। ओके, तो आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, मैं आगे बढ़ सकती हूँ। तो क्वेश्चन नंबर 25 का ऑप्शन ए क्या हो गया, करेक्ट। चलिए तो कांग्रेट्स, अगर आपका आंसर सही है तो हम आगे बढ़ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 बोल रहा है अनदर नेम ऑफ साइनोबैक्टीरिया। कितनी बार बताया, जल्दी बताइए इसका क्या है। इसमें तो पाँच सेकंड देने की भी जरूरत नहीं, बोलते मैम आंखें ब्लिंक करो हम आंसर करते हैं। जल्दी बताइए क्या होगा। Option A blue green algae, option B golden algae, option C protist and option D slime mould. क्या होगा आंसर, जल्दी बताइए क्या आंसर हो गया, आ गया। चलिए तो इसका आंसर क्या होगा, ब्लू ग्रीन एल्गी। मैंने कितनी बार बोला कि साइनोबैक्टीरिया को क्या बोलते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी बोलते हैं, और क्या बोलते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी बोलते हैं। तो ब्लू ग्रीन एल्गी से ये बिल्कुल मत समझ लेना कि इसमें आखिरी में एल्गी लगा है तो ये एल्गी है, ये क्या है, बैक्टीरिया है। क्या है, बैक्टीरिया। तो इसका ऑप्शन ए क्या हो गया, करेक्ट। क्लियर है? चलिए तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से और हम आगे बढ़ते हैं। चलिए आगे बढ़ने के बाद ये ऑप्शन चेक कर लिया हमने, ऑप्शन ए ही करेक्ट है। चलिए तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 27 बोल रहा है name of agar Agaricus fruiting body. Agaricus किसका एग्जाम्पल है, जल्दी बताइए। तो मैम अगेरिकस तो एग्जाम्पल होता है किसका किसका किसका, अरे बेसिडियोमाइसिटीज का। किसका, जीएसटी लगाई थी ना हमने इस पर, तो ये तो किसका एग्जाम्पल है, बेसिडियोमाइसिटीज का। क्या क्लियर है, है ना? तो ये किसका एग्जाम्पल है, बेसिडियोमाइसिटीज का। तो इसकी फ्रूटिंग बॉडी का मैंने नाम बताया था कि आखिरी में कार्प लगा दो, बाकी इसका नाम रहने दो। तो बेसिडियो की फ्रूटिंग बॉडी क्या होगी बताइए, फ्रूटिंग बॉडी क्या होगी इसकी, इसकी फ्रूटिंग बॉडी क्या होगी, जल्दी बताइए। तो इसकी फ्रूटिंग बॉडी होगी बेसिडियोकार्प। क्या होगी? बेसिडियोकार्प। क्या होगी? बेसिडियोकार्प। क्या क्लियर है? जल्दी बताइए। तो इसका ऑप्शन आप कहीं देख पा रहे हैं क्या? जल्दी बताइए। ए है फेरी रिंग्स नहीं, क्लिस्टोथीसियम नहीं, बेसिडियोकार्प यस, एस्कोकार्प नो, तो ये तो नहीं होंगे। ऑप्शन सी करेक्ट जाएगा। क्या जाएगा? ऑप्शन सी करेक्ट। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, जल्दी से स्क्रीनशॉट। किस किस ने आंसर कर दिया था इसका, जल्दी बताइए। तो स्क्रीनशॉट ले लिया। अगैरिकस क्या होता है? अगैरिकस मशरूम होता है। क्या होता है? मशरूम। तो अगैरिकस क्या होता है जल्दी बताइए? मशरूम होता है। अगैरिकस क्या होता है? मशरूम, ठीक है, जो कि एडिबल फंजाई। क्या है? एडिबल फंजाई। चलिए तो आगे बढ़े, इसका आंसर क्या है? वेसिडियोकार्प। ठीक है, मैंने बोला उसका जो जो उसकी क्लास है उसी में आपको क्या लगा देना, जो उसका ग्रुप है उसी के पीछे कार्प लगा देना, मतलब वो उसकी क्या हो गई? फ्रूटिंग बॉडी। अब सब में मत लगा देना, सिर्फ बेसिडियोमाइसिटीज और एस्कोमाइसिटीज की ही फ्रूटिंग बॉडी होती है। ड्यूटेरो एंड आपके जो फाइकोमाइसिटीज है उसमें फ्रूटिंग बॉडी प्रेजेंट नहीं होती। क्या क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which group holds maximum nutritional diversity? सबसे ज़्यादा न्यूट्रिशनल डाइवर्सिटी किस में प्रेजेंट होती है? क्या मैंने आपको ये पढ़ाया है? जल्दी बताइए किस में होती है। पाँच सेकंड स्टार्ट होते हैं आपके अब। One two three four five and time up. चलिए तो बताइए कौन सी फ्रूटिंग बॉडी होती है, जल्दी बताइए, जल्दी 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 जल्दी, सॉरी कौन सी किस में सबसे ज़्यादा मैक्सिमम न्यूट्रिशनल डाइवर्सिटी प्रेजेंट होती है? तो हमने बात करा था किंगडम मोनेरा, उसमें क्या होते हैं आपके ऑटो भी होते हैं, हेट्रो भी होते हैं। ऑटो में भी कीमोसिंथेटिक होते हैं और फोटोसिंथेटिक होते हैं। तो सबसे ज़्यादा न्यूट्रिशनल डाइवर्सिटी प्रेजेंट होती है किंगडम मोनेरा में। किसमें? किंगडम मोनेरा में। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, जल्दी फटाफट। चलिए आगे बढ़ सकते हैं क्या? ओके देख लेते हैं। चलिए तो ऑप्शन ए क्या होगा? करेक्ट। ऑप्शन ए क्या है? करेक्ट। चलिए तो option sorry question number twenty nine है, in which form fungi stores food material. ठीक है, तो जो फंजाई होती है वो किस फॉर्म में मटेरियल को स्टोर करती है? फिर मैं आपको एक हिंट देती हूँ, मैंने बोला था कि इसके जो स्टोर्ड फूड है उसके बेसिस पर हमने इसको बोला था कि ये किससे मैच खा रही है, किससे मैच कर रही है, जल्दी बताइए किससे मैच कर रही है? एनिमल से। क्यों? क्योंकि इसका स्टोर्ड फूड और एनिमल्स का स्टोर्ड फूड क्या है? सेम है। जल्दी बताइए तो क्या होगा इसका, क्या option A B C D? जल्दी बताइए, पाँच सेकंड है आपके पास। One two three four and five. Time up, time up. जल्दी बताइए क्या आंसर जाएगा, जल्दी बताइए क्या आंसर जाएगा। आंसर सी करेक्ट होगा। क्या होगा आंसर? सी करेक्ट होगा। क्या आपको क्लियर है ये? जल्दी बताइए, क्या आपको इतना क्लियर हुआ? चलिए तो देखते हैं, एक बार चेक कर लेते हैं क्या आपने सही देखा है। चलिए तो ऑप्शन सी जो है वो क्या है? करेक्ट है। क्या ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट है। चलिए तो थैंक यू सो मच। आज हम यहीं पर ये वीडियो को समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो देखिए, आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर तो ऑलरेडी फॉलो कर रहे होंगे, ऐसा मैं सोच रही हूँ। अगर आप नहीं कर रहे तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए, जिससे आपको सारे अपडेट्स मिलते रहे, है ना, आपको सारी न्यू वीडियोस मिलती रहे टाइम पर, है ना, आपको लाइव क्लासेस के बारे में पता चलता रहे। तो उसके अलावा हमारी एक ऑफिशियल वेबसाइट भी है, that is W W dot magnet brains dot com. आप हमें वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं और हमसे जुड़ सकते हैं। इसके अलावा आप हमें हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स जैसे कि Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, WhatsApp पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और हमसे जुड़ सकते हैं। हम अवेल कराते हैं E-Notes एंड E-book की फैसिलिटी, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो चलते हैं हम इस तरह बोर्ड के। ये हैं हमारे टॉप कोर्सेज जो कि हिंदी मीडियम चैनल और इंग्लिश मीडियम चैनल पर सेपरेट चलते हैं। Separate teacher English medium channel पर पढ़ाते हैं, separate teacher Hindi medium channel पर पढ़ाते हैं। अब बात आती है कि इन चैनल्स पे हम कौन-कौन से कोर्सेज कराते हैं। तो इन चैनल पर हम CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths crash course and spoken English, ये सारे के सारे जो आपके कोर्सेज है हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ आपको हंड्रेड परसेंट फ्री में मिलते हैं। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। अब आपको शिक्षा लेने के लिए पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.